वेलकम दोस्तों, आप सबका मेरे चैनल ease it classes पर। आज के लेक्चर में हम सबसे पहले पढ़ेंगे पिकनिक एनालॉगी ऑफ electrons, जिसमें हम एक एग्जाम्पल के एग्जाम्पल से समझेंगे कि electrons एक conductor में किस तरह से बिहेव करते हैं, कैसे मूव करते हैं। और उसके बाद हम पढ़ेंगे व्हाट इज़ electronic circuit, फिर पढ़ेंगे व्हाट इज़ circuit diagram, और लास्ट में हम electric current के बारे में जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग एनालॉगी से, एक एग्जाम्पल से, एक रियल लाइफ सिचुएशन से। ये और ये जानने की कोशिश करते हैं कि electrons circuit में, electrons एक conductor में कैसे बिहेव करते हैं। तो मान लीजिए आप अपने school की टीम के साथ बहुत सारे बच्चे पिकनिक पे गए, ठीक है। You all went to a picnic and after moving here and there for long you all felt very hungry, ठीक है। तो when your teacher के, uh, when your teacher took you to a ground जहाँ पे पहले से कुछ फूड के स्टॉल्स हैं मान लीजिए, तो इस तरह से मैं उन स्टॉल्स को बना लेता हूँ। मान लीजिए इस तरह से मैंने बहुत सारे स्टॉल्स बना दिए ऑन द ग्राउंड, ठीक है, इस तरह से। तो जब आप लोग पहुँचे ग्राउंड पे, आपने देखे बहुत सारे फूड के स्टॉल्स थे, तो सारे बच्चे ग्राउंड में जाएँगे तो होगा क्या कि वो सब फूड स्टॉल्स के चारों ओर राउंड सर्कल बना के खड़े हो जाएँगे, सब के सब फूड स्टॉल्स को घेर लेंगे, ठीक है, इस तरह से। इस तरह से सारे बच्चों ने फूड स्टॉल्स को घेर लिया, ठीक है, because everyone was very hungry, इस तरह से। तो जैसे कि आप देख रहे हो, ये हमारा एक रियल लाइफ सिचुएशन है। यहाँ पे मैंने जो पॉजिटिव साइन के साथ जो, अ, बना रखा है सेंटर पे सर्कल, दैट इज़ आप उसको एक टेबल मान लो जहाँ पे फूड स्टॉल्स लगे हैं और उसके चारों ओर जो मैंने डॉटेड सर्कल्स टाइप के बना रखे हैं, आप समझो कि वहाँ पे सारे स्टूडेंट्स ने उन फूड स्टॉल्स को घेर रखा है। तो अब क्या होता है, जो स्टूडेंट्स उन स्टॉल्स के जस्ट पास में, जो स्टूडेंट्स स्टॉल्स के पास में हैं, they will get the food, ठीक है। बट जो स्टूडेंट्स स्टॉल से काफ़ी दूर में हैं, अब उनको क्या होगा, दे वो लोग, अ, स्टॉल से काफ़ी दूर होने के कारण they won't get sufficient amount जो उनको चाहिए, ठीक है। वो बार-बार अंदर जाने की कोशिश करेंगे, स्टॉल से सर्विस उठाने की कोशिश करेंगे, कुछ खाने को देखेंगे, but they won't get because वो सर्कल में एकदम बाहर की तरफ है। और जो लोग इनर सर्कल्स में हैं, they will easily get whatever they want. तो क्या होगा, जो आउटसाइड पर स्टूडेंट्स रह गए, because they are also hungry, they are also feeling attracted towards food, तो वो क्या करेंगे, they, they will keep on moving around the food stalls, देखेंगे कहीं से उनको रास्ता मिल जाए अंदर जाने का, but at the same time they will also start moving from one stall to other. ठीक है, जैसे ही उनको लगेगा कि किसी और स्टॉल पे उनको ज़्यादा अच्छे से मिल पाएगा खाना, तो they will start moving from one stall to other. और इस तरह से एट रैंडम पूरे स्टॉल्स में, पूरे ग्राउंड में मोशन होता रहेगा ऑफ दीज स्टूडेंट्स जो कि आउटसाइड पर हैं, जो कि अपने अपने स्टॉल्स के आउटसाइड पेरिफेरी पर थे और भीड़ होने के कारण they could not get the service from their stalls. इस तरह से वो, अ, एक स्टॉल से दूसरे स्टॉल में विद इन द ग्राउंड, ठीक है, मूव करते रहेंगे एट रैंडम। अब यही सिचुएशन होती है exactly same in a conductor, and these outer most students जो कि बाहर हैं, जिनका इन्फ्लुएंस, जिन पर influence of their own stalls is very less because of their distance, ठीक है, देयर रैंडम मोशन, ठीक है, this is same as the motion of free electrons, motion of free electrons within a conductor, ठीक है। इस तरह से पूरे ग्राउंड पर ये free electrons at random motion करते रहेंगे इन ऑर्डर, ठीक है, in order to get a better service somewhere else, कहीं पे और पर इनको बेटर सर्विस कहीं मिल जाए, इस इच्छा के कारण ये लोग पूरे ग्राउंड में एट रैंडम मोशन करते रहेंगे। नाउ व्हाट हैपन्स, सपोज कर लीजिए हमने यहाँ पर एक लंबी सी टेबल लगा दी इस एंड पर जहाँ पर फूड है, ठीक है, सपोज इस पूरी टेबल में हमने फूड रख दिया, तो what would happen, all these free random moving electrons, ठीक है, जो सारे बच्चे इधर उधर रैंडमली मूव कर रहे थे in terms of, in, in search of service, in search of food, what will they do, they all will rush towards this table, this food table in one direction, they all will rush towards this one table, ठीक है। एंड जब इन सब का यूनिडायरेक्शनल मोशन होने लग जाएगा तब हम बोलते हैं कि the current starts in the circuit, ठीक है, circuit में करंट फ्लो कर रहा है। तो ये सेम एनालॉगी होती है हमारे कंडक्टर्स में भी। कंडक्टर्स में जब तक आप अपना कोई पोटेंशियल डिफरेंस नहीं अप्लाई करते हो कंडक्टर के बोथ साइड या कोई बैटरी अटैच नहीं करते हो, तब तक there is random motion of electrons, of free electrons within the conductor body. But as soon as we apply the battery or potential difference across the ends, all the free electrons, just the free electrons, it is very important, just the free electrons start moving towards one single direction, that is positive terminal of the conductor. ठीक है, they all start going towards the positive terminal of the conductor, and this unidirectional motion of all free electrons causes current in the circuit. This is the same analogy which is present in the conductors.
नाउ यहीं पर मैं आपको बताता हूँ कि how does resistance occur in the circuit, ठीक है, how does the conductor offer resistance in our circuit. मैं आपको इसी एनालॉगी से थोड़ा बहुत समझाने की कोशिश करता हूँ, आप ध्यान से देखना। बच्चों हम ये जानते हैं कि सॉलिड्स, ठीक है, सॉलिड्स, लिक्विड एंड गैसेस, तीन टाइप के सब्सटेंसेस होते हैं नेचर में। जो सॉलिड्स होते हैं उनमें इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस काफ़ी कम होता है, मतलब सॉलिड्स के जो एटम्स होते हैं वो बहुत ही पास-पास होते हैं, एक दूसरे के बहुत पास-पास होते हैं, ठीक है। सॉलिड्स में जो एटम्स होते हैं, लिक्विड्स में जो एटम्स होते हैं वो स्लाइटली दूर होते हैं कंपेयर टू सॉलिड्स, ठीक है, वो भी पास में होते हैं but slightly far away than compare to solids. But gases में जो मॉलिक्यूल्स होते हैं they are too much far away, उनके बीच में इंटर मॉलिक्यूलर या इंटर एटॉमिक स्पेसेस बहुत ज़्यादा होती हैं। लिक्विड्स में इंटर एटॉमिक स्पेसेस गैसेस से कम बट सॉलिड से ज़्यादा होती हैं, और सॉलिड में काफ़ी क्लोज पैकिंग होती है, ये आप बचपन से जानते हो। तो इसी कारण से आप यहाँ पर देखो तो ये बहुत ही पास पास, अम, अरेंज्ड एटम्स हैं, बहुत ही पास पास अरेंज्ड एटम्स हैं। तो क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल ये वाला हमारा फ्री इलेक्ट्रॉन जिसको मैं स्केच से दिखा रहा हूँ, ये वाला फ्री इलेक्ट्रॉन मूव करना स्टार्ट करता है टुवर्ड्स दिस पॉजिटिव टर्मिनल। अब जैसे ही वो स्पीड अपनी बढ़ाता है टुवर्ड्स दिस पॉजिटिव टर्मिनल, उसके सामने एक atom आ जाता है। अब उस atom, वो सामने atom आ जाता है तो इसकी स्पीड ज़ीरो हो जाती है। अब फिर ये अपनी स्पीड साइड से निकलता है, अपनी स्पीड फिर जैसे ही इंक्रीज करता है फिर उसके सामने एक atom आ जाता है, एंड सो ऑन, वो फिर आगे निकलता है, फिर कोई atom आ जाता है, एंड सो ऑन, वो करते करते यहाँ तक पहुँचता है। तो इस कारण से बिकॉज ऑफ सक्सेसिव कोलिजन, ठीक है, of electrons, of free electrons with the fixed nuclei या fixed atoms of the conductor, उसमें रेजिस्टेंस आता है। और इसी, अ, को ओवरकम करने के लिए वो बार-बार टकराता है, ज़ीरो वेलोसिटी होता है, फिर अपनी वेलोसिटी इंक्रीज करता है, फिर आगे जाता है, फिर कोलिजन होता है, फिर वेलोसिटी घटती है, फिर इंक्रीज करती है, और इस तरह से वो अपना कोलाइड करते करते अपना सर्किट कंप्लीट करता है, ठीक है। तो because of this the resistance comes in the material, and because every material is made up of atoms, ठीक है, therefore every material on this planet, every material present on the earth offers some और द अदर रेजिस्टेंस। यहाँ पर मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात भी बताना चाहता हूँ एक और, ये जो एटम्स होते हैं, ठीक है, ये जो एटम्स होते हैं within the conductor, within the conductor जो एटम्स होते हैं ये स्टेशनरी नहीं होते हैं, they keep on vibrating at their own position, ठीक है, ये लोग स्लाइटली वाइब्रेट करते हैं अपने ओन पोजीशन पर। अब ये क्यों होता है?
ये एक फैक्ट है कि एब्सोल्यूट ज़ीरो मतलब एक टेम्परेचर होता है एब्सोल्यूट ज़ीरो जिसको बोलते हैं दैट इज़ ज़ीरो केल्विन और सेल्सियस में आप लिखोगे तो minus two seventy three kelvin minus two seventy three degree Celsius ठीक है minus two seventy three point one five degree Celsius होता है ये, ठीक है माइनस के साथ minus two seventy three point one five degree Celsius this is absolute zero इस टेम्परेचर पे, ठीक है, इस टेम्परेचर से ऊपर अगर कोई भी सब्सटेंस होता है तो उसके, उसमें काइनेटिक एनर्जी के कारण काइनेटिक उसमें सॉरी थर्मल एनर्जी के कारण वो वाइब्रेट करने लग जाते हैं, ठीक है? And room temperature is about twenty to twenty five degree Celsius तो इस, इनका डिफरेंस आप देखो काफ़ी ज़्यादा है। तो रूम टेम्परेचर पर जो हमारे न्यूक्लियाई होते हैं या जो एटम्स होते हैं वो स्लाइटली वाइब्रेट भी करते हैं अपनी ही पोजीशन पे। वो बहुत इधर उधर नहीं चले जाते हैं they just vibrate a little bit on their position तो अब आप देखो electrons के पाथ में एक तो पहले से ही बहुत सारे एटम्स थे और उसके बाद एटम्स आर वाइब्रेटिंग ठीक है? तो therefore whatever the free space they are getting it also gets reduced ठीक है ना? Because of the vibration या मोशन ऑफ these atoms और न्यूक्लियाई ठीक है? This causes resistance in the circuit ठीक है? तो अब मैं आपको बताता हूँ कि रेजिस्टेंस किन किन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। Resistance of a conductor of a conductor depends on depends on क्या क्या फैक्टर्स आप इसी एनालॉगी से उसको समझने की कोशिश करना। Number one length of conductor length of conductor किस तरह से? अगर मान लीजिए ये इलेक्ट्रॉन है, अगर इसको यहाँ तक जाना है this is positive terminal of the battery this is negative terminal अगर इस इलेक्ट्रॉन को पॉजिटिव टर्मिनल तक जाता है, अगर इसका रास्ता जितना ज़्यादा लंबा होगा, ठीक है, इसका रास्ता जितना ज़्यादा लंबा होगा, उसको उतने ज़्यादा कोलिजन्स से होके जाना पड़ेगा, उतनी बार उसको अपनी वेलोसिटी ज़ीरो होगी, फिर बढ़ानी पड़ेगी, उतने ज़्यादा कोलिजन्स से को झेलते हुए उसको जाना पड़ेगा, इसलिए इसको हाई रेजिस्टेंस झेलना पड़ेगा। तो लेंथ ऑफ conductor जितना ज़्यादा होगा, उतना ज़्यादा रेजिस्टेंस होगा। Number one factor number two factor area of cross section area of cross section अब इसमें क्या बोल रहा हूँ? मान लीजिए हमारा जो पाथ है electrons का वो इतना थिक है, ठीक है? तो क्या होगा, बहुत सारे electrons कुछ यहाँ से जाएँगे, कुछ यहाँ से, कुछ यहाँ से, कुछ यहाँ से, कुछ यहाँ से, कुछ यहाँ से। अब अगर मैं इस पाथ को कंस्ट्रक्ट करके बहुत छोटा कर दूँ, बहुत ही थिन wire ले लूँ, अब और मैं चाहता हूँ कि थिन wire से बहुत हाई करंट जाए तो क्या होगा, बहुत लार्ज नंबर ऑफ electrons को बहुत थिन wire थिन पाथ से गुजरना पड़ेगा और उसके कारण क्या होगा, उनका easy फ्लो रेस्ट्रिक्ट होगा।
इस वजह से एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन अगर इंक्रीज करेगा तो रेजिस्टेंस घटेगा, और अगर एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कम होगा तो रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा। Resistance is the problem which the electrons face, ठीक है, while moving from the conductor. Third is resistivity of the material. Resistivity of material, resistivity of material ये मटेरियल की प्रॉपर्टी है, ये material to material fix value होती है। फॉर एग्जांपल कॉपर की कुछ रेजिस्टिविटी होगी, सिल्वर की कुछ रेजिस्टिविटी होगी, आयरन की कुछ रेजिस्टिविटी होगी। ये उसकी मटेरियल प्रॉपर्टी है डिपेंडिंग ऑन द उनका एटॉमिक अरेंजमेंट है, एटॉमिक इंटर एटॉमिक स्पेसेस कितनी है, तो उस फैक्टर पे डिपेंड करता है। ये रेजिस्टिविटी उनका मटीरियल प्रॉपर्टी है, आइडेंटिटी होती है of the material. And one more factor on which the resistance depends is temperature. जैसे कि हमने अभी देखा, जितना ज़्यादा टेम्परेचर होगा उतना ज़्यादा एटॉमिक वाइब्रेशन होंगे, और जितना ज़्यादा एटॉमिक वाइब्रेशन होगा इलेक्ट्रॉन के मूवमेंट के लिए उतना ज़्यादा प्रॉब्लम वो क्रिएट करेगा, ठीक है। और जितना कम टेम्परेचर होगा उतना वाइब्रेशंस कम होंगे और electrons को थोड़ा ईजियर होगा to travel from the conductor. इसलिए इन चार फैक्टर्स पर हमारा रेजिस्टेंस डिपेंड करता है। लेंथ ऑफ conductor इंक्रीज करेगा तो रेजिस्टेंस इंक्रीज करेगा, area of cross section increase करेगा तो रेजिस्टेंस डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है, बिकॉज अब इलेक्ट्रॉन को मूव करने के लिए easy पाथ मिल जाएगा। रेजिस्टिविटी ऑफ द मटेरियल जितनी इंक्रीज करेगी, ठीक है, रेजिस्टेंस उतना इंक्रीज करेगा। तो जो अच्छे कंडक्टर्स होते हैं उनकी रेजिस्टिविटी बहुत कम होती है, और जो बुरे कंडक्टर्स होते हैं या जो नॉन कंडक्टर्स या इंसुलेटर्स होते हैं उनकी रेजिस्टिविटी ज़्यादा होती है, ठीक है। नेक्स्ट इज टेम्परेचर। टेम्परेचर जैसे जैसे इंक्रीज करता है रेजिस्टेंस इंक्रीज करता है, जैसे जैसे टेम्परेचर आप इंक्रीज करोगे रेजिस्टेंस आपका इंक्रीज करेगा। तो ये चार फैक्टर्स पे रेजिस्टेंस डिपेंड करता है on of any conductor. Next हम टॉपिक पढ़ते हैं what is electric circuit. Electric circuit क्या है? It is an arrangement और connection of electronic devices in such a manner that it allows the passage of electric current, thus converting electrical energy to some other usable form. मतलब electric circuit क्या है? Electric circuit सिर्फ एक कॉम्बिनेशन है ऑफ इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, ठीक है, बहुत सारी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस का ऐसा कॉम्बिनेशन जिससे कि कुछ यूजफुल काम आप कर पाओ, ठीक है, उसको आप electric circuit बोलते हो। और जो डायग्राम, डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है of that electric circuit is called a circuit diagram, ठीक है। तो जो डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है of electric circuit is called circuit diagram. यहाँ पे मैंने एक circuit diagram आपको प्रोवाइड कर रखा है, आप देखिए इसको। यहाँ पे मैंने सबसे पहले सेल और बैटरी लगा रखा है। सेल अगर सिंगल ऐसे है, this is positive terminal, negative terminal. अगर सिर्फ एक है जहाँ पे एक पॉजिटिव एक negative terminal, it is called a cell.
और अगर आप एक कॉम्बिनेशन ले लो ऑफ सेल्स इस तरह से, ठीक है, तो आप इसे बैटरी बोलते हो। यहाँ पर एक पॉजिटिव नेगेटिव, फिर positive negative, positive negative, positive negative. अगर आपने पुराने टाइम का रेडियो देखा होगा तब आप देखते हो कि उसमें सेल्स को कंबाइन करके अटैच करते हो, एक सेल फिर दूसरा सेल फिर तीसरा सेल, तो इट बिकम्स अ बैटरी, ठीक है। तो battery is a combination of cells. तो इस तरह से हमने सेल या बैटरी हमने इस तरह से शो करते हैं। Then come moving forward, this is a key या स्विच, देन अ बल्ब, ठीक है। हम यहाँ पे एक रजिस्टर लगा सकते हो, बल्ब या लोड आप बोलते हो, फैन बोल सकते हो, कुछ भी आप जो इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट लगाओगे that is, that becomes your load, ठीक है। अ रेजिस्टर, ठीक है, अ रेजिस्टर, ठीक है। And this is a volt meter which is connected in parallel towards, uh, which is connected in parallel to the resistor. Then and this voltmeter measures potential difference between this point and this point, potential difference across the resistor या लोड क्या है वो बताता है हमारा पोटेंशियोमीटर या voltmeter. Moving forward, this is ammeter. Ammeter एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो कि करंट कितना फ्लो कर रहा है इन द सर्किट वो फाइंड करता है, एमीटर, ठीक है। ये करंट को मेजर करता है। तो जब करंट इससे पास होता है एमीटर से, तो कितना करंट है, कितना एम्पियर करंट है वो मेजर करता है in the circuit this ammeter, and then the elect-, then the electric current goes back to the battery. तो इस तरह से हमारा एक circuit diagram हम बनाते हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। हमारा आज का लास्ट टॉपिक है electric current पे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक टॉपिक है। तो समझते हैं हम electric current क्या होता है। इसका सिंबल है आई, आई से आप इसको रिप्रेजेंट करते हो। तो electric current क्या होता है? It is the rate of flow of charge per unit time through any cross section of the conductor, ठीक है। Rate of flow of charge मतलब चार्ज हमारा किस रेट से फ्लो कर रहा है इन द सर्किट। ध्यान रखिए चार्ज, मैंने rate of flow of electrons नहीं बोला, तो इसमें बहुत एरर होती है, ये बच्चे एरर करते हैं। Rate of flow of electrons बोलते हैं, इलेक्ट्रॉन का फ्लो रेट नहीं, चार्ज का फ्लो रेट, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर एक इलेक्ट्रॉन अगर गया इधर से इधर, तो कितना चार्ज ट्रांसफ़र हुआ अगर कोई आपसे पूछे तो आप क्या बोलोगे? जितना एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज होता है वही चार्ज ट्रांसफ़र हुआ। और एक इलेक्ट्रॉन में कितना चार्ज होता है? 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलम। तो वन इलेक्ट्रॉन मीन्स 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलम का चार्ज, ठीक है।
तो it is a rate of flow of charge per unit time through any cross section of the conductor. चलिए आगे बढ़ते हैं। तो charge on one electron is इतना 1.6 point six into ten के माइनस नाइनटीन कूलम, इतने का नेगेटिव चार्ज। एंड हमें बार बार ये वैल्यू 1.6 point six into ten के पावर माइनस नाइनटीन कूलम, 1.6 point six into ten के पावर माइनस नाइनटीन कूलम इतना लिखना थोड़ा सा टीडियस हो जाता है, इसलिए हम क्या करते हैं, एक सिंबल से इस नंबर को रिप्रेजेंट कर लेते हैं। तो मान लेते हैं वो सिंबल हम ई कहते हैं, ठीक है। अगर मुझे इलेक्ट्रॉन शो करना है तो मैं ऐसे शो करूँगा, और अगर मैंने सिर्फ ई लिख रखा है तो इसका मतलब कि मैं क्या रिप्रेजेंट करना चाहता हूँ, मैं ये नंबर को रिप्रेजेंट करना चाहता हूँ ताकि इतना बड़ा नंबर मुझे बार बार ना लिखना पड़े, इसलिए मैं ई से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ 1.6 point six into ten के पावर माइनस नाइनटीन कूलम की वैल्यू को, ठीक है। ये आप याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये circuit diagram में आप देख रहे हो कि हमने एक सेल अटैच करा है, एक कंडक्टिंग बॉडी है हमारे पास, दिस इज conductor, एक कंडक्टिंग बॉडी है हमारे पास जिसमें electrons हैं, काफ़ी ज़्यादा, ये free electrons हैं। तो जैसे ही आप circuit ऑन करते हो, स्विच ऑन करते हो, तो क्या होता है, सारे free electrons, ठीक है, they start moving towards positive terminal, ठीक है, सारे free electrons. और हम करंट की बात करें तो करंट की डायरेक्शन हम मानते हैं कि पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी से इस इस डायरेक्शन में मूव कर रही है towards the negative terminal through the conductor, ठीक है। तो when there is net flow of charge in a direction across the cross section, we say current flow होने लग गया। मतलब जब एक किसी particular cross section, any cross section of the conductor से net flow of electrons in a particular direction होने लग जाए, तब आप बोलते हो कि circuit में करंट फ्लो करने लग गया, ठीक है। अब करंट की वैल्यू कितनी होती है या करंट की डेफिनेशन हमने पढ़ी यहाँ पर। अब हम पढ़ने जा रहे हैं करंट आप कैसे मेजर करते हो, कैसे कैलकुलेट करोगे कि कितना करंट है, कितना एम्पियर करंट फ्लो कर रहा है। तो current is equal to total charge flow. ध्यान रखिएगा, this is not total electron flow, it is total charge associated to electrons, ठीक है। Total charge flowing divided by total time taken, या फिर total charge flowing per unit time is called current, ठीक है। आप चार्ज को क्यू बोलते हो, आप इसको क्यू अपॉन टी बोलते बोलते हो। Total charge flow is Q upon T, and इस वजह से करंट हो जाएगा आपका Q upon T, and Q can be written as N into E. कैसे? फॉर एग्जाम्पल ये दिस इज टोटल चार्ज। कैसे? For example one electron flow करा तो वन इलेक्ट्रॉन फ्लो करा तो कितना चार्ज फ्लो हो जाएगा, जितना is the charge of one electron, and that is 1.6 point six into ten के पावर माइनस नाइनटीन। अगर टू electrons फ्लो करे तो two into charge of one electron, अगर दस इलेक्ट्रॉन फ्लो करे तो ten into charge of one electron.
ठीक है, तो इस तरह से हम टोटल चार्ज निकालते हैं। और यहाँ पर मैंने आपको बोला था, यहाँ पर मैंने आपको बोला था इस नंबर से आप याद रखना, ये number is charge of one electron को बार बार ना लिखना पड़े, इसलिए हमने एक छोटा नंबर, एक अल्फ़ाबेट से इस नंबर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो अब आप यहाँ पर आ जाइए, तो टोटल चार्ज कितना हो जाएगा, जितने नंबर ऑफ electrons फ्लो करे multiplied by charge of one electron, and charge of one electron is E, that is 1.6 into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलम। तो टोटल चार्ज कितना हो जाएगा, total number of electrons into charge of one electrons and the time taken is T. तो this formula is very very important, इसको आपको याद रखना है। तो current is total charge upon time and total charge is N into E upon time. ठीक है, तो इफ एन electrons फ्लो हो गए हैं तो total charge will be, total charge that has been flow, that has flown, ठीक है, इज एन इंटू ई, तो Q is equal to N E. तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये formula बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। हम अभी एक numerical भी करने जा रहे हैं इस फॉर्मूले पे based. Next is unit of electric current. तो electric current की यूनिट क्या है? तो electric current की दो यूनिट्स हैं, दो मेन यूनिट्स हैं। आपको कभी-कभी यूनिट दे देता है और बोलता है कि पहचानो ये किसकी यूनिट है, तो you have to be careful. ठीक है, one is coulomb per second. ये यूनिट कैसे आई? चार्ज की यूनिट क्या होती है? कूलम, एंड टाइम की एसआई यूनिट होती है सेकेंड। तो चार्ज कूलम पर सेकेंड, ठीक है, coulomb per second is the one unit of electric current. तो one unit of electric current is coulomb per second. Another standard unit is ampere. तो आप electric current को 1 एम्पियर, 2 एम्पियर, 3 एम्पियर भी बोल सकते हो, या फिर 1 coulomb per second, 2 coulomb per second, 3 coulomb per second, इस तरह से। इसकी सब यूनिट्स भी होती हैं, जैसे मिली एम्पियर, माइक्रो एम्पियर, ठीक है, तो ये सब यूनिट्स भी होती हैं। 1 मिली एम्पियर अगर बात करते हो तो that is 10 की पावर माइनस थ्री एम्पियर, मतलब 1 एम्पियर करंट को के आप 1000 टुकड़े कर दो तो then 1 small part would be 1 milli ampere. जैसे 1 मीटर और 1 मिलीमीटर में जो रिलेशन है, 1 metre is equal to 1000 M M, उसी तरह से 1 ampere is equal to 1000 milli ampere, ठीक है ना। तो ये याद रख-, रखिएगा। एक और डेफिनेशन होती है करंट की, current is the total charge flowing across a given cross section in unit time in a conductor. कहने का मतलब, अगर मैं इस टाइम को 1 कर दूं, अगर मैं इस टाइम को 1 कर दूं या 1 मान लूं, तो मेरा current would be equal to total charge flowing. तो वही डेफिनेशन हमने बोली कि current is the total charge flowing through the conductor in 1 unit of time. अगर 1 यूनिट ऑफ टाइम ले लो तो जितना चार्ज फ्लो होगा same would be the amount of current flowing across the conductor.
तो दोस्तों एक क्वेश्चन करते हैं हम। ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, इंटरेस्टिंग है, आप इसको ध्यान से देखिएगा, इसको ऑब्जर्व करने की कोशिश करिएगा, सिर्फ इसको सॉल्व करके आंसर मत निकालिए, इसको ऑब्जर्व करने की कोशिश करिए। Question is how many electrons will flow in 1 second through a cross section of wire if 1 ampere current is flowing in it. मतलब एक wire है हमारा जिसमें 1 एम्पियर करंट फ्लो कर रहा है, ठीक है, 1 एम्पियर करंट फ्लो कर रहा है और टाइम दे दिया 1 सेकेंड, एक सेकेंड में 1 एम्पियर करंट फ्लो कर रहा है थ्रू द wire. और आपसे पूछा गया है कि हाउ मेनी electrons, कितने electrons गुजर गए उस wire से उस एक सेकेंड में अगर 1 एम्पियर करंट फ्लो कर रहा है, ठीक है। क्वेश्चन काफ़ी क्लियर है। How many electrons will flow in 1 second through a cross section of a wire if 1 ampere current is flowing in it. अच्छा, क्रॉस सेक्शन को मैं एक बार और बता दूँ कि क्रॉस सेक्शन होता क्या है। For example this is our wire, ठीक है, मान लीजिए ये हमारा wire है, तो ये एक सिलेंड्रिकल शेप है, जैसे कि आप देख रहे हो, जैसे सिलेंड्रिकल शेप। तो what is the cross section of this wire? Cross section is this, this section, this circular section is the cross section of this wire, ठीक है। This circular section is the cross section of the wire जहाँ से electrons फ्लो कर रहे हैं, ठीक है। तो how many electrons will flow in 1 second through a cross section of wire if 1 ampere current is flowing through it. तो पहले गिवन डेटा हमने लिख लिया, नंबर ऑफ electrons हमसे पूछा है, टाइम हमें 1 सेकेंड दे दिया, करंट हमें 1 एम्पियर दे दिया। तो हम जानते हैं कि current is Q upon T, ठीक है, एंड क्यू हमारा होता है total charge, total charge is N E into T. अब करंट हमें 1 एम्पियर दिया, एन हमें फाइंड करना है, ई हम जानते हैं 1.6 इंटू टेन के पावर माइनस नाइनटीन होता है, एंड टाइम हमें 1 सेकेंड दे दिया, ठीक है। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो एन निकल के आएगा टेन की पावर नाइनटीन अपॉन 1.6, और जब इसको सॉल्व करोगे तो N would be 6.25 into ten की पावर 18 नंबर ऑफ electrons. अब मैं चाहता हूँ कि आप इसको ज़रा सा गौर करें, ज़रा ध्यान दें, आपको बहुत ही एक इंटरेस्टिंग चीज़ पता चलने वाली है। अगर आप इसको एक्सपैंडेड फॉर्म में लिखते हो दोस्तों तो ये बन जाता है दिस नंबर, ठीक है, 625 followed by 16 zeros. Can you count the number? ठीक है, आप ऐसे काउंट करने की कोशिश करो ज़रा, वन टेंस हंड्रेड थाउजेंड करते करते ज़रा ये नंबर क्या है ज़रा बोल के दिखाओ, ठीक है। कैन यू डू दिस? तो बहुत छोटा है ना, actually this is very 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 big, ठीक है। कैन यू इमेजिन, जस्ट एक बार इमेजिन करके देखो, इतने नंबर ऑफ electrons, इतने नंबर ऑफ electrons, ठीक है, will flow in 1 second, ठीक है। Can you imagine in 1 second through the cross section of the wire अगर उसमें 1 एम्पियर करंट बह रहा है, and that too in 1 second, ठीक है। इतने number of electrons will flow in 1 second through the wire, ठीक है, अगर 1 एम्पियर करंट फ्लो कर रहा है।
तो this many number of electrons will flow through the wire जिसमें one ampere current is flowing, these are only free electrons. ठीक है, ये भी एक इंपॉर्टेंट बात है कि ये टोटल electrons नहीं है conductor के, these are just the free electrons which live in the outer shell. तो imagine how many electrons there must be in the wire in total. ठीक है, तो दोस्तों आज की class बहुत इंटरेस्टिंग है और आज की class में हम इतना ही पढ़ते हैं। अगर आपको ये टॉपिक बहुत अच्छा लगा और आज की class इंटरेस्टिंग लगी, कुछ नया सीखने को आपको मिला, कुछ अच्छा लगा, तो thank you. और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा अपने दोस्तों में भी। तो आज की class में बस इतना ही, आगे बढ़ेंगे हम नेक्स्ट class में। Thank you.